आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, तो हमारा आज का सवाल है why is displacement referred to as a vector quantity. Displacement को हम लोग vector quantity क्यों बोलते हैं? Vector quantity हम लोग पहले समझते हैं क्या होता है। Vector quantity वो quantity होती है जिनके अंदर मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी होती है, मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन। तो इसको समझने के लिए हम लोग एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए कि एक ऑब्जेक्ट है, वो पॉइंट ओ से उसने चलना स्टार्ट किया, ठीक है, तो वो पाँच मीटर लेफ्ट डायरेक्शन में चला, इस पॉइंट पी पर पहुंचा, then five metre वो अपवर्ड डायरेक्शन में चला और पॉइंट क्यू पे पहुंचा। तो अगर आपको displacement निकालना हुआ तो displacement को आप जब डिफाइन करते हैं तो ये क्या होता है, it is the shortest distance या फिर minimal distance between initial position and final position. लेकिन डिस्टेंस के केस में हम लोग ऐसा नहीं बोलते। डिस्टेंस के केस में हम लोग बोलेंगे कि उसने जितना भी लेंथ कवर किया है अपने पाथ का, वो आपका डिस्टेंस हो जाएगा। लेकिन displacement में हम लोग ये दोनों टर्म इंक्लूड कर रहे हैं, very very important, initial and final position. यहाँ पर हम लोग बेसिकली पोजीशन वेक्टर के टर्म में खेल रहे हैं, ठीक है। तो पोजीशन वेक्टर भी एक vector quantity होती है और उनके डिफरेंस भी एक vector quantity होगा। तो अगर हम लोग इनिशियल पॉइंट ये हो गया हमारा, O is the initial point, और Q हमारा क्या है, फाइनल पॉइंट है। तो इस केस में displacement क्या होगा, इनिशियल और फाइनल पॉइंट के बीच में मिनिमल डिस्टेंस कौन सी होगी, इन दोनों को ज्वाइन करने वाली स्ट्रेट लाइन होगी। यही सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगी इन दोनों के बीच में, क्योंकि अगर आप दूसरे पाथ से जाओगे तो वो डिस्टेंस क्या होगी, ज़्यादा हो जाएगी। तो मिनिमम डिस्टेंस क्या होगी, इन दोनों के बीच की स्ट्रेट लाइन होगी। इसको कैलकुलेट करने के लिए पाइथागोरस थ्योरम से कैलकुलेट कर सकते हैं इस केस में, तो, तो ये फाइव अंडर रूट टू आ जाएगी। बट मेन चीज़ हमारा क्या है मोटो, कि मैग्नीट्यूड के साथ साथ इसमें डायरेक्शन भी होती है। डायरेक्शन इसकी क्या होगी, ओ से लेकर के क्यू डायरेक्शन तक होगी। ये displacement हो गया। तो displacement में हमने देखा कि मैग्नीट्यूड जो है वो फाइव अंडर रूट टू आ गया, magnitude is five under root two and direction is from O to Q. So यही रीज़न है कि हम लोग displacement को as a vector quantity treat करते हैं। I hope this video will help you. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।